हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू भूमिकाज किचन आज में आपके लेकर आई हूं बटाटा बडा की रेस्टी इसके साथ ठेले वारे जो लाल चटनी सेयर करते हैं मैं उसकी रेस्टी भी सेयर कर रहे हूं जिसी बिल्कुल बलगेगा कि अब ठेले पे बने हुए बटाटा बडा तोड़ लेना है इसमें प्याज नहीं पड़ता है लेकिन मैं यहां साथ से आठ हरी मिर्च अद्रख और लेसुन का पेश्ट बना रही हूं एक इंच अद्रख और आठ से दस कली लैसुन की मिर्च आपने टेस्ट करना लिए मिक्सर में में इसका कढाय करहा कढाय में बस म आट से दस कड़ी पत्ते डाले कड़ी पत्ते से टेस्ट अच्छा आता है जो मैंने मसाले पेश्ट बना के रखे थे दर दर उनको डाल के भी दो मिन भून लोंगी कि लेशन और अद्रह का कच्छापन निकल जाए अब यह हमारे भून गया है मसाले तो मैं इसमें आलू ट्र मिया पौडर अफ टीश्पून गर्ममसाला पौडर और 140 इश्पून कस्मेरि लालुच पाउडर 140 इश्पून मैंने आम चुर पाउडर थोड़ा सा कसूरी मेथी को करश्ट करके डाला कसूरी मेथी से टिस्ट अच्छा था है ठेले वाले डालते हैं आपने देखा होगा क के साथ हम मसालों को भूल लेंगे मिला के और यह देखिए हमारी स्टफिंग कितनी ड्राइब निया गैस के फ्लेम को आफ कर दिया मैंने सारे मसाले मिला कर आलो को दो से ठंधा होने दूंगी अब मैं यहां थोड़े से धनिया पता डाल रही है धनिया पता आप अपने च्छ बिल्कुल ऑईली और गीला नहीं फिर भी यह मेरे हाथों में चिपक भी नहीं रहा देख रहे हैं ऐसे में सारे बॉल्स बनाकर त्यार कर लिए अब मैं इसके लिए बेटर बनाने वाली हूं तो यहां मैं डेड़ कब बेशन का इस्तमाल कर रही हूं और इसमें क्रंच ला टेबल इस्पून चावल काटर डाली हूं थोड़ा सा हल्दी डाली हूं कलर के लिए और स्वादा नुसार नमक डाले सब ड्राइए इंग्रिडेंस को अच्छे से मिला लेंगे और फिर थोड़ा थोड़ा पारी डाल के हमको इसका बिल्कुल गारा बेटर बनाना है हमको जब बटाटा को इसमें अपने अलू बड़ो को इसमें डीप करें तो अच्छे से कोट हो जाए पतला रहेगा तो उपर की कोटिंग भी पतली होगी और क्रंच नहीं आएगा अच्छा नहीं बनेगा या फिर आलू अच्छे से कोट नहीं होई मसाले हट गए ना तो जब बैटर में लंप ना पड़े और अच्छे से घोल लिया इसके बाद इसके पास इनट फेट जितना ज्यादा वैसको अच्छे से पास से साथ मिनट फेट लेंगे ना तो इतना अच्छा बेशन हलका होगा इसमें एयर बबल्स बनेंगे और यह बहुत अच्छे होंगे ऐसे बाद बढ़ा की खिली खिली बने इसके लिए मैं इस्तों बनेकी है डाल रही हुत बहुत ज्यांस उपते हैं और इन्हें अप्छे से बटाटा बढ़ाों को वाल बना रखते रिख रहे हैं कि इतने ईच्छे गूल हूए है और अब मैं यहां तेल देख चेक कर यह थोड़ा से डाला और यह नीची जाके चिपके नहीं ऊपर आ गये मतलब बिल्कुल परफेक्ट है तेल गरम है आप हम अपने बटाटर बड़ों के चमच उठाएंगे और इन्हें हलके किनारे करके जो एक्स्ट्रा वैसन गिरा करेंगे तो यह जो बेशन की कोट होती है नीचे जाती है और आलू उपर जबता है उसमें थोड़ा सा कंभी बेशन है तो ऊपर रहता है तो चिपके का नहीं और यह जो किनारे किनारे लच्छे बन रहे हैं जान बूज के बना रहे हूं इनका इस्तमाल में आगे चक्नीब बनाने में करूंगे जो मैं आपको आपके दिखाऊंगे और ऐसे कड़ाई में जितने बड़े आपकी चार से पांच जितने आजाए उन्हें डालिए एक साथ ज्यादा ना डालिए और उन्हें मीडियम इंटु हाइफलें पे कूक करी और यह देखिए हमारे बटाता बड बिल्कुल तेल नहीं पिया है योकि इनकी स्टफिंग इनका बेशन का घोल बिल्कुल पर्फेक्ट बना था और दूसरे बैच में आपको दिखा रही हूं कैसी कोट करें बेशन से और चमच उठाया चमच उपरा हिस्सा जो है उसको नीचे पलट कर डाले ताकि हमारे बट बढ़े बनकर तयार है आप मैं आपको बताती हूं लाल चटनी जब मैं इसको तल रही तो सेव के जिसे कच्छे मतल बेशन के लच्छे बन रहे थे इनको मैंने निकाल लिया और अलग रखा इसमें साथ से आठाली लसुट भी डाल सकते हैं ठेले वाले लासुट को बिना दालते हैं थोड़ा सन्नामा को थोड़ा सालाल विच पाउडर डालोंगी और इन्हें बिना पारिजारे दरदरा पीस लोगी और यह थे थेले वाली लाल चटनी बनकर तयार है अब बटाटा बड़ा को हरी चटनी इमलेगी चटनी और लाल चटनी और भूरे में इसके कर दो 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 कर दो